चलिए आज आप लोगों के साथ chutney wali kaleji की recipe share करती हूँ। उसके लिए आपको लेना है one teaspoon ginger paste, one teaspoon garlic paste, one teaspoon garam masala. मेरा गरम मसाला ख़त्म था तो मैंने यहाँ खड़ा ले लिया है और दोनों को मैं साथ में पीस लूँगी। मैंने जो कलेजी ली है वो हाफ़ के जी है। ये twelve to thirteen red chillies हैं, ये मीडियम स्पाइसी हैं, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। इन्हें वॉश कर लें पहले, फिर यूज़ करें। और फोर टमेटोज़ हैं मीडियम साइज़ के, इन्हें हम पीस लेंगे। उससे भी ज़रूरी स्टेप है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सो that मैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपसे यूँ ही शेयर करती रहूँ। अब आपने एक वॉक लेना है और उसमें यह four tablespoon cooking oil है, इसे हम गरम कर लेंगे। जब ये गरम हो जाए तो इसमें आपको जो हमने ये अभी सारा सामान पीसा है उसको डाल देना है। आ, क्योंकि मेरा जो गरम मसाला है वो खड़ा था, मैंने पहले गरम मसाला ग्राइंड किया, then उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और मिर्ची डाली, थोड़ा सा पानी डाला और उसका पेस्ट बना लिया और वो इसमें मैंने अब ऐड किया है। और टमेटोज़ की प्यूरी मैंने अलग बनाई थी। आप चाहें तो सारी चीज़ों को एक ही साथ ग्राइंडर में मिक्स करके ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये चटनी डाली है मैंने और अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटो प्यूरी। चटनी में थोड़ा सा पानी डाला था, बिल्कुल मामूली सा टू टू थ्री टीस्पून के करीब, और इसके अलावा इसमें कोई पानी नहीं डाला है। अभी हम इसमें नमक ऐड नहीं कर रहे हैं। इसको अपन फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए भूनेंगे, वो भी कवर करके आप इसे मीडियम फ्लेम पे छोड़ दें। कवर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि टमेटोज़ हैं वो बहुत डांस करते हैं। तो आपने इसको अब बस इस तरह से छोड़ देना है कवर करके four five to seven minute.
देखिए ये फाइव टू सेवन मिनट्स बाद जो है ये अच्छे से ग्रेवी में से Oil separate हो गया है। इसको थोड़ा सा चला लें। अभी भी इसमें सॉल्ट मैंने ऐड नहीं किया है। जो कलेजी मैंने ली थी वो हाफ़ के जी थी और उसके पीसेस जो हैं वो छोटे छोटे कर लिए थे। आ, फिर मैंने वाटर बॉईल किया, उसमें हाफ़ लेमन स्क्वीज़ किया, हाफ़ टी स्पून हल्दी डाली और इस कलेजी को उसमें फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए बॉईल कर दिया। नमक नहीं डालिएगा, नमक अगर आप इसमें डाल देंगे तो ये जो कलेजी होती है ये थोड़ी हार्ड हो जाती है। और ग्रेवी में भी इसलिए अभी तक मैंने सॉल्ट ऐड नहीं करा है। आपने कलेजी डाल देना है इसमें, अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और फिर इसे further three to four minutes के लिए कवर करके कुक करना है। बड़ी जल्दी बन जाती है लेकिन बहुत मज़े की लगती है। आ, इसको आपने यूँ मिक्स करना है, इसमें पानी नहीं रहता है, ग्रेवी नहीं रहती है, इसे चटनी वाली इसलिए कहते हैं। पराठों से बहुत मज़ेदार लगती है और हमारे घर में इसे खिचड़ी के साथ सर्व किया जाता है। ये देखिए इसको अच्छे से मैंने मिक्स किया। अब इसको अपन फिर से कवर कर देंगे और कवर करके फिर से इसको कुछ थ्री मिनट्स फोर मिनट्स के लिए अपन छोड़ देंगे।
ये देखिए थ्री मिनट्स के बाद ये अच्छे से हो गई थी। इसमें ऑयल अपन को सेपरेट सेपरेट नज़र आ रहा है। अब आपको लेना है हैंडफुल ऑफ़ कोरिएंडर और वॉश करके उसको इसके ऊपर काट काटते हैं। और अगर आपके घर में तीखा खाया जाता हो, आपको चटपटा पसंद हो तो ग्रीन चिलीज़ भी बारीक बारीक काट कर आप इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, ये मैं डाल रही हूँ कोरिएंडर और मैंने हरी मिर्चें नहीं डाली हैं। हरा धनिया डालने के बाद गैस बंद करें और कवर करके रख दें कुछ तीन से चार मिनट तो उसमें खुशबू बहुत अच्छी आने लगती है। सर्व करते टाइम इसको कुरकुरी रोटी के साथ, पराठों के साथ खाएँ, खिचड़ी के साथ खाएँ। और मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट सेक्शन में कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी और अगर आपकी कोई फरमाइश हो तो वो भी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।